हेलो स्टूडेंट, जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा था, जो आपसे रिलेटेड कोई भी अपडेट हो या फिर आप सभी स्टूडेंट की कोई भी प्रॉब्लम जिसका सोल्यूशन अगर आप लोगों को आपके एफर्ट से नहीं पता चलता है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा Telegram group का लिंक और साथ साथ पर्सनल WhatsApp नंबर भी डला है, जहां आप सभी स्टूडेंट अपनी सारी प्रॉब्लम, या वो आपके एडमिशन से रिलेटेड हो, आपके एग्जाम से रिलेटेड हो, आपके सीट अलॉटमेंट लेटर से रिलेटेड हो, काउंसलिंग से रिलेटेड हो, या कोई और भी प्रॉब्लम आप सभी स्टूडेंट तक आती है तो आप सभी स्टूडेंट से मेरा पर्सनली रिक्वेस्ट है आप मेरे से शेयर करें और उससे रिलेटेड जो भी जेन्युइन सोल्यूशन होगा, जैसा भी तक मैं रखता आया हूँ, आगे भी आप सभी स्टूडेंट तक पहुँचाने की हंड्रेड परसेंट कोशिश करूँगा। और अभी की जो वीडियो है, जिन भी स्टूडेंट ने अगर आपने फॉर्म टेंथ बेस पे अप्लाई किया है या अगर आपने twelfth plus I T I base पे फॉर्म अप्लाई किया है तो आप सभी स्टूडेंट से मैं रिक्वेस्ट करूंगा जो आप इस वीडियो को कंप्लीटली देखें और साथ साथ नेक्स्ट सभी वीडियो के लिए, जैसे आपका सीट अलॉटमेंट लेटर के बाद आप जब कॉलेज जा रहे हो कौन कौन से डॉक्यूमेंट ले जाने हैं, जैसे कि कल की वीडियो में मैंने बताया भी था। अगर आपका एडमिशन हो जाता है तो एडमिशन के बाद आपका पेपर पैटर्न कैसा आएगा, कितने नंबर पे पासिंग है, सब कुछ के लिए आप Civil World को फॉलो करते रहिए ताकि कोई भी अपडेट आप लोगों से रह ना जाए। तो ये जो है आपके कुछ क्वेश्चन जो मेरे पास एक दो दिन में आए हैं। सबसे पहला क्वेश्चन तो ये है, सर एडमिशन का क्या प्रोसेस है? तो मैं कई सारी वीडियो में, हर वीडियो में मैंने आप लोगों को Haryana Polytechnic का एडमिशन का प्रोसेस बताया था। यहाँ पे किसी भी तरह का कोई एंट्रेंस नहीं है, जो भी परसेंटेज आपके टेंथ और ट्वेल्थ के है उसी परसेंटेज के अकॉर्डिंग आपको कॉलेज प्रोवाइड किया जाता है। अगर मान लीजिए कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसके टेंथ में काफ़ी अच्छे परसेंटेज है और अगर आप टेंथ बेस पे फॉर्म अप्लाई कर रहे हो तो आपके टेंथ के परसेंटेज के अकॉर्डिंग ही आपको हरियाणा का टॉप कॉलेज मिलेगा। अगर आपने पॉलिटेक्निक लीट के बेस पे अप्लाई किया है तो जो भी आपके परसेंटेज ट्वेल्थ या आईटीआई में है उसी परसेंटेज के अकॉर्डिंग आप लोगों को कॉलेज प्रोवाइड किया जाएगा। अब रही बात, जैसे कि सर पहले आपने फॉर्म अप्लाई किया, फॉर्म अप्लाई करने के बाद आपका ऑनलाइन वेरिफिकेशन होगा, जिसके लिए आपको कहीं कोई कॉलेज जाने की ज़रूरत नहीं होती। उसका जो मैसेज है वो आपके जो ईमेल पे आ जाता है, जो आपका सक्सेसफुली वेरिफिकेशन हुआ है या नहीं। थर्ड वेरिफिकेशन के बाद आपका एक डेट को रैंक कार्ड आएगा। जैसे कि ट्वेल्थ वालों को बच्चों ने जिन्होंने पॉलिटेक्निक लीट का फॉर्म अप्लाई किया था उनका जो रैंक कार्ड है वो इक्कीस जून को आ गया। जिन बच्चों ने टेंथ बेस पे फॉर्म अप्लाई किया है आप लोगों का जो रैंक कार्ड है वो तीन जुलाई को आएगा और हो सकता है एक दो दिन का डेट और ये एक्सटेंड कर दे, तो अभी कंफर्म बिल्कुल नहीं है। रैंक कार्ड आने के बाद आप काउंसलिंग अप्लाई करते हो। काउंसलिंग अप्लाई करने में मतलब ये है जो आप कॉलेज का सिलेक्शन करोगे, कॉलेज के सिलेक्शन के बाद आपका सीट अलॉटमेंट लेटर आता है और सीट अलॉटमेंट लेटर जो भी कॉलेज आए आप उस कॉलेज में जाके डायरेक्ट अपना एडमिशन ले लीजिए। ये कंप्लीट प्रोसेस था हरियाणा में एडमिशन लेने का। सेकंड क्वेश्चन ये है सर रैंक कार्ड डेट। देखिए अगर आप लोगों ने टेंथ बेस पे फॉर्म अप्लाई किया है तो आप सभी स्टूडेंट का जो रैंक कार्ड है अट्ठाईस जून के अकॉर्डिंग मैं आपको बता दूं आपका रैंक कार्ड तीन जून को आएगा। अगर ये अपडेट कुछ आगे करते हैं, जैसे एक्सटेंड करते हैं, जहां तक मुझे लग रहा है आप ये डेट एक्सटेंड नहीं करेंगे, अगर करते हैं तो मैं आपको एक सेपरेट वीडियो ला के बता दूंगा। और जिन बच्चों ने ट्वेल्थ साइंस स्ट्रीम से या आईटीआई बेस पे फॉर्म अप्लाई किया था, आपका जो रैंक कार्ड है वो इक्कीस जून को ही ऑफिशियल वेबसाइट पे एचएसटीएस की तरफ से अपडेट कर दिया गया है।
थर्ड क्वेश्चन आपका है जो सर काउंसलिंग डेट। देखो काउंसलिंग डेट क्या है, जिन बच्चों ने ट्वेल्थ या आईटीआई बेस पे अगर आप लोगों ने फॉर्म अप्लाई किया है, आपके दो काउंसलिंग होते हैं। पहला काउंसलिंग आपका हो गया, दूसरे काउंसलिंग का डेट आ रखा है। अगर जिन बच्चों को फर्स्ट काउंसलिंग में कॉलेज मिला है, अगर आप उस कॉलेज से सेटिस्फाई नहीं हो तो then आप सेकंड काउंसलिंग में भी अप्लाई कर सकते हो, रैंक कार्ड अपना रख लीजिए। और जिन बच्चों को फर्स्ट कॉलेज में क्या जो आपका फर्स्ट काउंसलिंग था उसमें नंबर ही नहीं आया, तो आप सेकंड काउंसलिंग के लिए एलिजिबल हो। तो दो तरह के स्टूडेंट अपने सेकंड काउंसलिंग का फॉर्म अप्लाई करेंगे। पहला तो वो जिन्हें कॉलेज मिला है बट वो उससे कॉलेज से सेटिस्फाई नहीं है, अगर आप फिर अभी आप सेकंड काउंसलिंग के लिए एलिजिबल हो। और दूसरे वो स्टूडेंट जिनको कॉलेज मिला ही नहीं है आईटीआई बेस पे, तो आप लोग अपना फॉर्म अप्लाई कर लीजिएगा। और टेंथ वालों का जो रैंक जो आपका काउंसलिंग है वो तीन तारीख के बाद होगा। मेरे अकॉर्डिंग चार से सात के बीच में आप कॉलेज और ब्रांच का सिलेक्शन करोगे। अभी आपके पास कोई भी डेट नहीं आया, अट्ठाईस जून को मैं इस वीडियो को अपलोड कर रहा हूँ। Then उसके बाद क्वेश्चन है सर सीट अलॉटमेंट डेट। देखिए सीट अलॉटमेंट डेट मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, जिन स्टूडेंट ने आईटीआई या ट्वेल्थ बेस पे फॉर्म अप्लाई किया था, आप लोगों का फर्स्ट काउंसलिंग का जो सीट अलॉटमेंट डेट था वो आपका सत्ताईस जून को आ गया है। और अब और जो बच्चे रह गए जैसे टेंथ वाले जिन बच्चों ने फॉर्म अप्लाई किया है, आपका सारा कुछ जो है तीन जुलाई के बाद आएगा। अभी कोई भी अपडेट आप लोगों के ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं डाला गया है। तो इसलिए जिन भी बच्चों ने अगर टेंथ बेस पे फॉर्म अप्लाई किया है, आप तीन जुलाई तक का वेट कीजिए। बार बार आप मेरे पास कॉल करते हो, मैं एक ही बात कह रहा हूँ। कई बच्चे कहते हैं सर आपने आठ जून, आ, आ, आपने ट्वेंटी एट जून बताया था। जैसे जैसे एच एस टी एस कुछ चेंजेस करेगा मैं आपके लिए वीडियो लाऊंगा, क्योंकि मेरे हाथ में ये चीज़ें नहीं है। बस मैं आपकी प्रॉब्लम को ऊपर तक पहुंचा सकता हूं। जो सर बच्चों के साथ ये प्रॉब्लम है, आप इस डेट को एक्सटेंड मत कीजिए। लेकिन जिन बच्चों ने टेंथ बेस पे फॉर्म अप्लाई किया है, आपका जो सीट अलॉटमेंट लेटर सर ने बता दिया तीन जुलाई को आने के, तीन जुलाई के बाद ही आपका आएगा। पहले आपका रैंक कार्ड आएगा, रैंक कार्ड के बाद आप काउंसलिंग अप्लाई करोगे, काउंसलिंग में आप कॉलेज और ब्रांच का सिलेक्शन करोगे और काउंसलिंग के बाद आपका सीट अलॉटमेंट लेटर आएगा। मतलब मान लीजिए पाँच छः जून तक आपके आने के चांसेज है। अब रही बात सर टोटल कॉलेज की फीस क्या है, तो मैं आपको बताऊं एडमिशन के टाइम में जो हमारे बॉयज़ कैंडिडेट है आपको छियालीस सौ रुपये देने और गर्ल्स को आप ऐसे मानिए छियालीस सौ में तेरह सौ पचास माइनस कर दो, जो पैसे बस उतने ही आपको लेके जाने हैं। और फर्स्ट सेमेस्टर की जो फीस है लड़कों के लिए अट्ठाईस सौ पचास रुपये है। अगर आप गर्ल्स हो, गवर्नमेंट कॉलेज की फीस बता रहा हूँ, तो पर छः महीने आपको तेरह सौ कुछ रुपये देने हैं, तेरह सौ पचास रुपये। अब रही बात सर हॉस्टल फीस क्या है रहने का, अगर आप हॉस्टल में रहते हो बहुत कम चार्जेज है, बहुत कम चार्जेज है, हद से कम चार्जेज है। मैं आपको बताऊँ पूरे साल का हज़ार रुपये भी नहीं है, लेकिन ज़्यादा चार्जेज है मेस। मेस चार्जेस मतलब है आपको खाने का चार्जेस पर मंथ मेरे अकॉर्डिंग तीन हज़ार रुपये आपको पे करने होंगे, पच्चीस सौ से तीन हज़ार। कई कॉलेज ऐसे भी है जहाँ पैंतीस सौ भी है। तो हॉस्टल चार्जेज रहने का खर्चा बिल्कुल भी नहीं है, रहने का खर्चा ना के बराबर है। आप बातों को समझो, पूरे साल का हज़ार से बारह सौ रुपये, लेकिन खाने का खर्चा आपका पर मंथ का लगभग पच्चीस सौ से पैंतीस सौ के बीच में लाई करता है। कई कॉलेज में पच्चीस सौ भी है, कंप्लीटली डिपेंड है वेंडर के ऊपर जिन्होंने मेट्स ले रखा है। अब रही बात सर क्लासेस डेट, अगर आपका एडमिशन हो जाता है, आपका हॉस्टल अगर अलॉट हो जाता है, आपका मेस अलॉट हो जाता है, आपकी जो क्लासेज है या आप सेकेंड ईयर में एडमिशन ले लो या फर्स्ट ईयर में आपकी क्लासेस जो है एक अगस्त से स्टार्ट हो जाएगी और उसका जो कंप्लीट जो अपडेट है वो मैं आपको बताऊंगा। आपका एकेडमिक कैलेंडर जो है 20 से 25 जुलाई के बीच में आ जाएगा। सारे अपडेट के लिए आप Civil World को फॉलो करते रहिए। आपका जब एडमिशन हो जाएगा तो आपके तीन क्लासेस टेस्ट होते हैं, एक आपका फाइनल पेपर होता है जो बोर्ड के द्वारा कंडक्ट करवाया जाता, और हर छः महीने पे आपको क्या है सर ने बताया फाइनल पेपर देना होगा बोर्ड की तरह। तो यही सारा अपडेट है, इसलिए मैं आप सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करूंगा जो नेक्स्ट सभी वीडियो के लिए आप Civil World को फॉलो करते रहिए ताकि कोई अपडेट आप लोगों से रह ना जाए, और साथ साथ पुराने स्टूडेंट अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं next video, next update, next pattern के साथ। Bye all of you. I hope हमारे सारे स्टूडेंट ठीक होंगे।